सभी किसान भाइयों का और डेयरी FARMERS का एक बार फिर स्वागत है हमारे YouTube channel MANN FARMS में। तो फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने मिनरल मिक्सचर के बारे में यू बताया था आपको अपनी वीडियो में कि कैसे आपको अपने फार्म के अकॉर्डिंग मिनरल मिक्सचर यूज़ करना है अपने एनिमल्स को देख के, तभी आपको बेस्ट रिज़ल्ट, कोई भी किसी भी अच्छी कंपनी का मिनरल मिक्सचर यूज़ करोगे तभी आपको उसका अच्छा बेस्ट रिज़ल्ट मिलेगा। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो नए सीमन आए हैं, बिल्कुल लेटेस्ट जो न्यू बुल लिस्ट आई है वर्ल्ड वाइड सायर्स की, जो कि एक यूएसए की कंपनी है। उन्होंने अपना जो H F, H F sexed, Jersey, Jersey sexed, हर तरह का जो उन्होंने अपना सीमन निकाला है, उसके अंदर कौन-कौन से नए बुल आए हैं और क्या उनकी प्राइसिंग है, कन्वेंशनल सीमन की क्या प्राइस है और सेक्स सीमन की क्या प्राइस है। तो इस वीडियो में आपको वो कंप्लीट डिटेल इनके प्राइस के बारे में मिलेगी। और जिस भी डेयरी फार्मर भाई को अगर जो भी इनमें से बुल लेना है या सेलेक्ट करना है और उसकी डिटेल चाहिए, वो चाहते हैं कि हम इसके ऊपर डिटेल वीडियो बनाएं, तो वो कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। हम उन उन बुल्स की डिटेल वीडियो भी बना देंगे कि उन बुल्स के अंदर क्या-क्या पॉजिटिव चीज़ है और क्या-क्या नेगेटिव चीज़ है और कैसे वो आपके फार्म के एनिमल्स पे वो बेनिफिट करेगा या वो बेनिफिट नहीं करेगा। तो उन बुल्स के बारे में हम कंप्लीट वीडियो भी बना देंगे कि वो क्या-क्या इम्प्रूव कर रहे हैं और क्या चीज़ वो इम्प्रूव नहीं करेंगे आने वाले जनरेशन में आपके फार्म के एनिमल्स में। और इसके अलावा काफ़ी भाइयों के कमेंट भी आए हैं कि आपने पहले भी मिल्क रेट का जो है लिस्ट वो शेयर की थी, तो अभी जो आगे जैसे समर्स की अब नई लिस्ट आने वाली है, तो जैसे ही समर्स की नई लिस्ट आएगी, अमूल की, वीटा की, जितनी भी आपकी नेशनलाइज स्टैंडर्ड कंपनीज़ हैं, नेस्ले की, तो उनकी भी हम जैसे ही लिस्ट आएगी अब हमारे पास, तो हम वो लिस्ट भी अपने यूट्यूब चैनल पे आप सबके साथ शेयर कर देंगे ताकि आपको आइडिया लग सके मिल्क प्राइसेस के बारे में। उसके अलावा कुछ भाइयों की वैसे फार्म की प्रॉब्लम्स की भी कमेंट आए हुए थे, जैसे फार्म पे फ़ैट की प्रॉब्लम आ रही है, फ़ैट कम आ रहा है और अब गर्मियाँ आ रही हैं तो फ़ैट डिप्रेशन और भी देखने को मिल सकता है। तो उसके बारे में भी हमारी जो फार्म पे कम फ़ैट आता है और उस फ़ैट को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, उसके बारे में भी हम डिटेल वीडियो बना रहे हैं जो जल्दी ही आपको हमारे चैनल पे देखने को मिलेगी। और कुछ भाइयों के कमेंट्स ये भी हैं कि फार्म की जो अपडेट है तो अपने फार्म की अपडेट भी डालेंगे। बाकी ब्रीफ में बता सकते हैं कि जो हमारे फार्म में बाद में काल्विंग हुई थी, जो हमारी लास्ट की तीन चार हीफर्स की काल्विंग हुई थी, उनके बारे में हम थोड़ी ब्रीफ अपडेट अभी दे देते हैं आपको।
उनके अंदर दो हीफर ऐसी थी जिन्होंने फर्स्ट ही लैक्टेशन में 35 लीटर्स क्रॉस किया है। एक हीफर गई थी पीक यील्ड पे 37 लीटर्स में और दूसरी हीफर वो जो 37 लीटर वाली है वो जर्मनी की थी, जो है एस के सीमन का है जो हमने आपको बताया है। और एक हीफर फर्स्ट लैक्टेशन में ही 40 प्लस गई है, उसने 41 का पीक दिया है, जो ए बी एस डस्टर की थी सेक्स सीमन की। तो इसमें जो फ़र्क हमें दिखा है कि ये जो मदर का रिकॉर्ड है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट करता है सीमन के रिकॉर्ड से भी ज़्यादा, क्योंकि हमारे पास ए बी एस डस्टर की तीन सेक्स सीमन की बछड़ियों की काल्विंग हुई थी, उनमें से किसी ने 28 लीटर दिया, एक ने 32-33 लीटर दिया, लेकिन एक 40 प्लस क्रॉस करी, जिसका कारण यही था कि उसकी माँ भी 35 प्लस की ही थी। तो जिन बछड़ियों की हीफर्स की माँ बहुत अच्छी थी उन्होंने मिल्क रिकॉर्ड भी ज़्यादा अच्छा दिया। तो आइए फ्रेंड्स, अब वीडियो स्टार्ट करते हैं अपने बुल लिस्ट के बारे में। तो ये जो है एच एफ के हैं, जितना भी इसके स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, ये एक तरफ लेफ्ट साइड में आपके एच एफ कन्वेंशनल है और राइट साइड में आपके एच एफ सेक्स सीमन है। तो ये कंप्लीट बुल लिस्ट है। इसके बाद और भी हैं, जर्सी के भी हैं और थोड़े और एच एफ के भी हैं। तो आप यहाँ पर प्राइस देख सकते हो, जैसे लेफ्ट में अमारी है बारह सौ पचास रुपये का, एरोस हज़ार, बेंजो पी पंद्रह सौ, बार्कले है पंद्रह सौ, बिग शॉट है पच्चीस सौ, बोबेक है सात सौ पचास। तो मिनिमम आप देख सकते हो इसमें 750 या 700। जेनेसिस रेड, जिन भाइयों को रेड एच एफ चाहिए तो वो जेनेसिस रेड है, उसके अंदर आपकी वाइट और रेड में आएगी क्योंकि इनके अंदर रेड कैरियर होता है। तो ये सेवन हंड्रेड रुपीज़ का है, जो सबसे सस्ता बुल है। तो काफ़ी ज़्यादा साल दर साल जो वर्ल्ड वाइड सायर्स हैं इनके जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जा, काफ़ी एक्सपेंसिव है। लेकिन एक्सपेंसिव बुल आप यूज़ कर सकते हो अगर आपके पास अच्छी मदर हैं, अच्छे जो गायें हैं तीस पैंतीस चालीस लीटर वाली, क्योंकि उतना ही ज़्यादा आपको ये हर जनरेशन में फिर अच्छा रिजल्ट भी देंगे। आपको बहुत जल्दी जो है वो जेनेटिक इम्प्रूवमेंट करेंगे आपके फार्म पे। इसके अलावा कुछ बुल इनके अंदर पुराने भी हैं, जैसे बेंजो पी पहले भी आया है, डवेंटे आया है, तो कुछ तो इसके अंदर रिपीट हैं बुल्स और कुछ इसके अंदर नई एडिशन भी हुई हैं। आप डेल प्रो देखो 950, एमिनेंट 750, गेम प्लान है पच्चीस सौ रुपये। तो सबसे महंगे इसके अंदर गेम प्लान है 2500 और बिग शॉट है 2500। ये दो बुल सबसे महंगे हैं कन्वेंशनल में इस लिस्ट में। इसके अलावा सेक्स सीमन आप देखिए आठ हज़ार पाँच सौ रुपये तक जा रहा है, जो मैक्सिमम प्राइस है वो है मिल्की सेक्स का। और इससे भी ज़्यादा एक अठासी सौ भी है इसमें, आठ हज़ार आठ सौ जो लेच वर्थ सेक्स्ट का है। बाकी आप देखिए आठ हज़ार में अहेड का है सेक्सीमन, बेंजो पी सिक्सटी सेवन, बिग शॉट का पिचासी सौ में है सेक्सीमन, बोल्ट का फिफ्टी एट में है। मिनिमम आप देखिए ये कैस्केड है पैंतालीस सौ और चिल्टन है चार हज़ार का जो मिनिमम है सेक्सीमन में, और मैक्सिमस भी है पैंतालीस सौ रुपये का। और अगर आपको इनमें से कोई भी बुल यूज़ करना है, आप यूज़ करने की सोच रहे हो और आपको उसके बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में डाल देना, तो इस उस बुल के बारे में हम सारे पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स अच्छे से एक डिटेल वीडियो बना के डिस्कस कर सकते हैं। इसके अलावा आप देखिए ये और भी ज़्यादा आपके ये भी सभी एच एफ के ही है। लेफ़्ट साइड में फिर से एच एफ कन्वेंशनल है और राइट साइड में आपके जो हैं वो एच एफ सेक्स सीमन है। तो होस्टन है 1100, इम्प्रोबेबल है 1750, इन्फेरिनो है 1350। तो इस तरह से जेट है इसके अंदर आठ सौ रुपये। और सबसे सस्ता इस लिस्ट में नीचे आप देखोगे लेफ़्ट साइड में रेनफोर्ड है सात सौ रुपये। बाकी रिविटिंग है, ये पहले भी आया हुआ है आठ सौ रुपये में। रिलायंट है आपका नौ सौ रुपये में। और एक दो रेड इसके अंदर भी हैं, जो रेड एच एफ है, रेड कैरियर वाले, रैमवे रेड है बारह सौ रुपये और रीव रेड है एक हज़ार पचास रुपये। तो इसके अंदर मैंने जैसा आपको पहले बताया है, आपके जो ज़्यादा चांसेस हैं कि वाइट और रेड कलर के अंदर एच एफ आने के। बाकी मैक्सिमस है 1250, मैग्नम है 2500, लॉजिस्टिक्स है 1200, एक और रेड सीमन है लैशियो रेड सत्रह सौ रुपये, जेट है आठ सौ रुपये। तो इस तरीके से ये कन्वेंशनल सीमन है और राइट साइड में आपके सभी सेक्स सीमन है। आप देख सकते हो ओम सेक्स है 8800 का, पोर्टर है 7800, रैमवे रेड का सेक्स सीमन भी है 4750, रिलायंट का है 4500, रिवेटिंग 8500, रोड स्टार है 6500। तो ये टोटल इसके अंदर एच एफ के हैं। जितना भी जो पहली लिस्ट दिखाई थी हमने वो भी सभी एच एफ के सीमन थे, और ये जो हमने सेकंड लिस्ट आपके साथ शेयर करी है ये भी एच एफ के ही सेक्स सीमन है और कन्वेंशनल सीमन है। तो कन्वेंशनल सीमन की जनरली जो रेंज है आपको वो 4500 से 8800 के बीच में देखने को मिलेगी। सनराइज सेक्स्ट है जैसे six thousand rupees, super charge है forty five hundred, Stanis forty two fifty, Talon है सिक्स थाउजेंड, टॉपेज है सेवन थाउजेंड, टेड है फोर्टी टू फिफ्टी। तो मेरे हिसाब से जो सबसे सस्ता इसमें रैमवे रेड का ही है इस लिस्ट में, वो है चार हज़ार रुपये। उसके बाद आपको स्टेनिस और टेड मिलेगा जो है बयालीस सौ पचास रुपये के। और इसके अंदर अगर आपको डिटेल वीडियो चाहिए आप देख सकते हो, आप सेलेक्ट कर लीजिए बुल, कमेंट सेक्शन में हमें बता दीजिए तो हम उसके बारे में आपको डिटेल में बता देंगे। इसके अलावा इन्होंने जो जर्सी के सीमन हैं, वो भी लॉन्च किए हैं। जर्सी के भी दोनों तरीके इन्होंने लॉन्च किए हैं कि आपका जो कन्वेंशनल सीमन है, वो भी मिलेगा आपको और सेक्स सीमन वो भी। उसमें भी कुछ सीमन पहले रिपीट हुए हैं और ज़्यादातर सीमन लेकिन नए हैं। तो आप देख सकते हो ये जर्सी की जो प्राइस लिस्ट है, वो आप सबके सामने आ गई है। इसके अंदर आपका कैसीनो है। लेफ़्ट साइड में आप देखिए सभी कन्वेंशनल सीमन है, राइट में आपके सेक्स्ड हैं। इसमें सेक्स्ड आप देखिए कामाकाजी, ये लास्ट ईयर भी आपके पास अवेलेबल हुआ था, तो इसका सेक्स सीमन अठहत्तर सौ का है। स्टोनी भी आपका पहले अवेलेबल हुआ है सिक्सटी फोर हंड्रेड। इसके अलावा एम कॉम्ब और अनकॉमन ये दोनों नए आए हैं पैंसठ सौ रुपये और अठहत्तर सौ रुपये। और लेफ़्ट साइड में जो आपके कन्वेंशनल सीमन लिस्ट है, कैसीनो है चौदह सौ रुपये, शेडार है नौ सौ, ये भी पहले आया है, क्रोम बारले अठारह सौ, डैंडी बहुत टाइम से आ रहा है हमारे पास, इसकी हीफर भी है, हमने आपको वीडियो में भी दिखा रखी है, आठ सौ रुपये, अच्छा बुल है। कामाकाजी पहले से आ रहा है दो हज़ार रुपये, सबसे ज़्यादा काफ़ी अच्छा बुल है, एक्सपेंसिव है, दो हज़ार की रेंज में आपको एक कामाकाजी मिलेगा और एक अनकॉमन मिलेगा बाईस सौ रुपये, जो इस बार नया आया है। वेरिक हज़ार रुपये, स्टोनी पंद्रह सौ पचास, ओलिवर पी बारह सौ, माइलो सात सौ, मैकॉम्ब है अठारह सौ और मैट है बारह सौ पचास रुपये। तो मैट भी काफ़ी पहले से आ रहा है, काफ़ी अच्छा बुल है, प्रूवन बुल है, बहुत अच्छा रिकॉर्ड मैट का भी है। नॉकआउट भी पहले से आ रहा है नौ सौ पचास रुपये और की स्टोन नौ सौ रुपये, कामाकाजी दो हज़ार। तो ये आपकी इसके अंदर जर्सी की लिस्ट है। इसके अलावा और भी इनके जर्सी के कन्वेंशनल सीमन है, वो प्राइस लिस्ट इससे नेक्स्ट स्लाइड में आएगी। तो इनमें से काफ़ी बुल आप देखोगे, आपने पहले भी देखे हैं जो वर्ल्ड वाइड ने लॉन्च कर रखे थे, तो ये रिपीट अभी भी हो रहे हैं क्योंकि इनका जो रिकॉर्ड और परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छा आ रहा है फार्मों पे, चाहे वो डैंडी हो, चाहे वो मैट हो, चाहे वो कामाकाजी हो, तो काफ़ी अच्छे इनके जो रिजल्ट स्टोनी है, अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं काफ़ी ज़्यादा इन सभी बुल्स के, और उनके साथ नए बुल भी ऐड हो चुके हैं। इसके अलावा आप देखोगे तो ये सारे जो हैं नए बुल, ये सभी जर्सी के ही हैं, ये सभी कन्वेंशनल हैं। रोचेस्टर है नौ सौ पचास रुपये, रॉक पॉल है बाईस सौ रुपये, रोनाल्ड है ग्यारह सौ पचास, सैम रेड देखिए ये रेड में भी ये भी है आपका सात सौ पचास, सैंडमैन तेईस सौ, सिनारियो है पंद्रह सौ। तो सबसे महंगा जो इसके अंदर हमें दिखा है वो सैंडमैन दिखा है तेईस सौ रुपये, टोपाज है बाईस सौ रुपये में, ट्रम्प सात सौ रुपये में है। अगर किसी किसान भाई को कम बजट में भी लेना है तो आप ट्रम्प ले सकते हो सात सौ रुपये। बाकी तो जिस एनिमल पे आपको यूज़ करना है उस एनिमल को देख के पता लगेगा कि उसके ऊपर कौन सा बुल ज़्यादा अच्छा सूट करेगा। सुपर चार्ज है बारह सौ पचास, क्योंकि ये चीज़ हमने पहले भी बताई है और अच्छे से नोट भी करी है अपने फार्म पे कि अगर हम आप सीमन यूज़ करके देखोगे कि अगर एक आप 20 लीटर वाली गाय पे सीमन यूज़ करो सेम, और एक आप वही सीमन 30-35 लीटर वाली गाय पे यूज़ करो, तो आपको जो बेटर एडवांटेज मिलेगा, जो ज़्यादा अच्छा ब्रीड में इम्प्रूवमेंट मिलेगा, वो 30-35 लीटर वाली गाय पे ही मिलेगा। वो दूध भी ज़्यादा बढ़ाएगी और उसके ब्रीड कैरेक्टर्स भी ज़्यादा इम्प्रूव करेंगे। तो एक अच्छी मदर का होना, एक अच्छी माँ का होना, अच्छी गाय का होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि 50 परसेंट से ज़्यादा जो जेनेटिक्स हैं हमने फील किया है मदर के ही आते हैं, और ये जो बुल है बाकी जेनेटिक्स बुल के आएंगे। तो सबसे ज़रूरी है जो आपकी मदर साइड की ब्लड लाइन है, <clears throat> तो सबसे ज़रूरी है जो मदर साइड की ब्लड लाइन है वो आपकी बहुत ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए, तो उससे ही आपको बेटर एडवांटेज मिलता है ब्रीडिंग में। तो अच्छे एनिमल्स आप धीरे-धीरे अपनी ब्रीडिंग इम्प्रूव करके बना सकते हैं। सभी किसान भाइयों का वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।